नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल civil engineering chapterwise में। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस वीडियो में हम कंटिन्यूएशन पार्ट डिस्कस करेंगे जो कि हमारा इंजीनियरिंग सिस्मोलॉजी से रिलेटेड है। इसमें हम Seismic waves क्या होती हैं, Seismograph क्या होता है एंड Seismogram क्या होता है, earthquake size, intensity and magnitude के बेसिस पे earthquake का साइज हम कैसे चेक करते हैं और isoseismals क्या होते हैं। तो इन सभी टॉपिक्स को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखिए क्योंकि इससे रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चन काफ़ी बनते हैं और आप इनका इजीली आंसर कर पाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल civil engineering chapterwise को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप इसको सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को आप जरूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप इनका बेनिफिट उठा सकें। Seismic waves क्या होती हैं? When the earth shakes, it release energy in the form of seismic waves. Okay, इसमें क्या बताया गया है, जब हमारी धरती वाइब्रेट करती है, हिलती है, शेक करती है, तब इसके अंदर से काफ़ी बड़ी अमाउंट में एनर्जी बाहर निकलती है वेव्स की फॉर्म में। उनको बोलते हैं seismic waves. Okay, which travels inside the earth and also on the surface of the earth, जो कि हमारे ज़मीन के अंदर भी ट्रेवल करती हैं और ज़मीन के ऊपर आने के बाद ये सरफेस पे भी ट्रेवल करती हैं। ओके, तो इन्हीं को हम Seismic waves बोलते हैं। The study of seismic waves and their record is very important in seismology. Okay, seismology में हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है कि Seismic waves का और उनके रिकॉर्डिंग पैटर्न हम कैसे इसमें डिस्कस करते हैं सिस्मोलॉजी में। They are not only help us in assessing the magnitude, intensity and location of the earthquake, but also gives us information about the interior of earth. तो सिस्मोलॉजी में जब हम magnitude, इंटेंसिटी और लोकेशन का भी पता लगा सकते हैं Seismic waves के बिहेवियर को चेक करके। ओके, और साथ ही साथ हम अर्थ का इंटीरियर कैसा है उसका भी हम पता लगा सकते हैं इन्हीं वेव्स के थ्रू। अब वेव्स कितनी टाइप की होती हैं? ये दो टाइप की होती हैं। फर्स्ट हमारी बॉडी वेव और सेकंड है सरफेस वेव। बॉडी वेव जैसे कि आपको नाम से पता लग रहा है, ये अर्थ की बॉडी के अंदर ट्रेवल करती है, यानी कि इनसाइड अर्थ। ठीक है, तो ये बॉडी वेव्स होती हैं। और सरफेस वेव जो सरफेस पे आने के बाद ट्रेवल करती है, यानी कि टॉप सरफेस पे आने के बाद ये ट्रेवल करती हैं, तो ये हमारी सरफेस वेव होती है। ओके, अब हम फर्स्ट स्टार्ट करते हैं बॉडी वेव से।
The seismic waves which originate inside the earth and travel through the various layers of the earth in the all the direction is called body waves. Okay, तो जो अर्थ सरफेस की लेयर्स के अंदर ट्रेवल करती हैं और अलग-अलग डायरेक्शन में ये ट्रेवल करती हैं तो उन्हीं को हम बॉडी वेव्स बोलते हैं। ये हमारी दो टाइप की होती हैं, प्राइमरी वेव। प्राइमरी मतलब सबसे पहले जो निकलती है वेव, इसको हम पी वेव भी बोलते हैं, प्राइमरी वेव, और सेकंड है हमारा सेकेंडरी वेव। ओके, दो टाइप्स की वेव यहाँ से निकलती हैं, प्राइमरी वेव इसी को हम पी वेव भी बोलते हैं शॉर्ट में, और सेकेंडरी वेव इसी को हम एस वेव भी बोलते हैं शॉर्ट में। अब देखते हैं सबसे पहले primary wave, P wave. P waves move in a push and pull fashion like sound waves. जैसे कि साउंड वेव्स ट्रेवल करती हैं पुश एंड पुल फैशन में। Thus the material particle undergoes compression and extension as shown in figure. जैसा कि ये फिगर में दिखाया गया है, ये हमारी पी वेव का एक डायग्राम है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि ये जो यहाँ पे आप देख सकते हैं इनके बीच में गैप काफ़ी ज़्यादा है और कुछ जगह पे इनके बीच में गैप काफ़ी कम है। ओके, तो इन्हीं को बोला गया है ये कंप्रेशन और टेंशन दोनों इसमें होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो पार्ट होगा यहाँ पे स्पेस बीच में कम है तो यहाँ पे कंप्रेशन हो रहा है, और यहाँ पे जो ओपन एरिया है यहाँ पे स्पेस काफ़ी ज़्यादा है तो यहाँ पे एक्सटेंशन हो रहा है, यहाँ पे खिंचाव हो रहा है। तो ये जो वेव है पुश एंड पुल फैशन में ट्रेवल करती हैं, आगे बढ़ती हैं, फैल जाती हैं, फिर सिकुड़ जाती हैं, फैल जाती हैं, फिर सिकुड़ जाती हैं, तो ऐसे ये ट्रेवल करती हैं। ओके, अब इसकी प्रॉपर्टीज़ है कुछ, वो हम देखते हैं। These waves are the fastest seismic waves and thus first to reach the recording station. Okay, ये सबसे ज़्यादा तेज़ से चलती हैं, जितनी भी हमारी Earthquake की वेव्स हैं तो उसमें सबसे स्पीड से ये ट्रेवल करती हैं। प्राइमरी वेव इसीलिए इसको बोला जाता है। ठीक है, P wave can travel through any material to be solid, liquid and gas. तो ये जो हमारी वेव है ये किसी भी मटेरियल के अंदर से पास कर सकती है, चाहे वो सॉलिड हो, लिक्विड हो या गैस हो। ठीक है, their speed depends upon the density and compressibility of the material through which they are passing. ठीक है, तो इसकी स्पीड भी उसी टाइप पे ये डिपेंड करती है कि वो सॉलिड है, लिक्विड है, गैस है, तो वो कितना डेंसिटी है उसमें, कितना कंप्रेसिबिलिटी है, तो उसी पे ही इसकी स्पीड भी डिपेंड करती है। They are longitudinal waves like sound waves. तो ये साउंड वेव की तरह ही लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होती हैं which moves in push and pull fashion. ठीक है, ये पुश एंड पुल फैशन में ट्रेवल करती हैं। P waves make loud thunderous noise near the epicentre. तो एपिसेंटर के पास ये काफ़ी हैवी आवाज़ यहाँ से निकलती है, जैसे बिजली कड़कती है तो वैसे ही यहाँ से आवाज़ भी निकलती है। थंडर, थंडर यानी कि तूफान और बिजली कड़कना होता है तो उसी के टाइप की इसमें से आवाज़ भी आती है एपिसेंटर के पास में। ठीक है, तो ये हमारा था एपिसेंटर के पास में जो वेव्स का आवाज़ होता है तो वो हमारी होती है पी वेव्स। अब हम नेक्स्ट चलते हैं, ये है हमारी सेकेंडरी वेव, इसी को हम एस वेव भी बोलते हैं। S waves are those waves which propagates by vibrating the material particle at right angle to the direction of propagation. Okay, तो प्रोपागेशन की राइट एंगल में जो ट्रेवल करती है और मटेरियल को ये सेक करती है साइड बाय साइड और अप डाउन, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये मटेरियल को इस मैनर में वाइब्रेट करती है, हिलाती है, साइड बाय साइड भी हिलाएगी और ऊपर नीचे भी ये इसको हिलाती है। तो ये होती है हमारी सेकेंडरी वेव। अब इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं? S waves are slower than P waves and hence second to reach at the recording station. तो रिकॉर्डिंग स्टेशन पे पी वेव के पी वेव जब आती है तो उसके बाद ये आती है हमारी एस वेव। ठीक है, पी होती है हमारी प्राइमरी वेव और एस है सेकेंडरी वेव, क्योंकि इसकी स्पीड भी थोड़ी कम होती है as compare to P waves. Okay, S wave can travel through solid only because liquid and gas do not have shear strength. ठीक है, एस वेव है वो खाली सॉलिड जो मटेरियल है उसी के अंदर से ट्रेवल कर सकती है। ठीक है, क्योंकि इसके अंदर शियर स्ट्रेंथ नहीं होती। ठीक है, लिक्विड्स और गैस में, और ये उसी में ट्रेवल करती है जिसके अंदर शियर स्ट्रेंथ होती है। तो सॉलिड के अंदर शियर स्ट्रेंथ होती है तो उसी में ये ट्रेवल करती है, लिक्विड गैस में ये ट्रेवल नहीं करती। Okay, S wave are transverse in nature like light waves. तो लाइट वेव की तरह ये ट्रांसवर्स नेचर की होती हैं। The velocity of S wave depends upon the density and shear strength of the material through which they pass. तो जिसमें से मटेरियल में से ये पास होती हैं तो उसकी ये डेंसिटी और शियर स्ट्रेंथ पे इसकी स्पीड भी डिपेंड करती है। ओके, तो एस वेव का ये डायग्राम दिखाया गया है। तो इसमें आपका जो मटेरियल है वो ऐसे वाइब्रेट करेगा। ठीक है, तो ये है हमारी एस वेव। अब देखते हैं सरफेस वेव। सरफेस वेव क्या होती है? अब ज़मीन के अंदर होता है हमारा एपिसेंटर, ये आपको पता है, सॉरी हाइपोसेंटर होता है। अब वहाँ से जब वेव्स ट्रेवल स्टार्ट करती हैं तो सबसे पहले पी वेव, एस वेव, अब वो ज़मीन के ऊपर आ चुकी हैं, यानी कि एपिसेंटर पे वो आ चुकी हैं। अब यहाँ से वो ट्रेवल करेंगे सरफेस पे। ठीक है, the surface waves which travels along the surface are called surface waves. ठीक है, जो सरफेस पे ट्रेवल करते हैं तो सिंपल है, वो उन्हीं को हम सरफेस वेव्स बोलते हैं। These wave do not propagate deep inside the earth surface.
These are also called long waves. Okay, तो ये ज़मीन के अंदर ट्रेवल नहीं करती और इन्हीं को हम लॉन्ग वेव भी बोलते हैं। These wave can be visualize as the ripple causes by throwing a rock into the water. ठीक है, जैसे ही हम पानी में कोई पत्थर फेंकते हैं तो उसकी वजह से जो लहरें वहाँ पे बनती हैं तो उसी शेप का हमारी सरफेस वेव भी ट्रेवल करती हैं। Okay, these wave are the slowest and least to reach at the recording station. तो इनकी स्पीड और भी कम होती है और ये सबसे लास्ट में पहुंचती है अपने रिकॉर्डिंग स्टेशन पे, यानी कि जो हमारा रिकॉर्डिंग स्टेशन होता है तो सबसे पहले रिकॉर्ड होता है पी वेव, फिर एस वेव, फिर सरफेस वेव। ठीक है, surface wave shakes the ground surface and are responsible for all the damage occurring on the ground surface. तो जो भी डैमेज भूकंप या Earthquake की वजह से होता है वो मोस्टली हमारा सरफेस वेव की वजह से ही होता है, क्योंकि यही सबसे डेंजरस, सबसे हानिकारक वेव हमारी यही होती है, क्योंकि ये ग्राउंड पे, सरफेस पे ट्रेवल करती है और सभी पार्टिकल को हिला के रख देती है। ठीक है, these are most destructive in nature. तो प्रकृति में सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव, सबसे ज़्यादा विध्वंसकारी जो वेव होती है वो हमारी सरफेस वेव होती है। इसके भी फिर दो टाइप हैं, एक है love wave, okay, L wave भी इसको बोलते हैं, और एक रिले वेव। ओके, दो टाइप की है, लव वेव और रिले वेव। लव को हम एल से भी डिनोट करते हैं, एल वेव। ओके, आप अब आगे देखते हैं हम एल वेव और रिले वेव क्या होती है। लव वेव, इसी को एल वेव भी बोलते हैं। These waves are detected by seismologist A E H Love in 1911 and thus are named as love wave. ठीक है, ये एक साइंटिस्ट सिस्मोलॉजिस्ट थे ए ई एच लव, 1911 में इसकी खोज की, तो इसीलिए इसने अपना ना-, इसका नाम लव वेव रख दिया अपने नाम पे ही। इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं? Love wave causes surface motion similar to S wave. तो ये सरफेस को हिलाती है जैसे कि एस वेव हिलाती थी ज़मीन के अंदर, but with no vertical component, thus motion is from side to side in a horizontal plane रफली parallel to the earth surface. तो इसमें जो अर्थ का मूवमेंट होता है वो साइड बाय साइड ऐसे होता है। तो आप देख सकते हैं ये इसको पार्टिकल जो भी कोई बिल्डिंग है हमारी उसको साइड से साइड तक ये हिलाती है। ठीक है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी इसकी क्या थी? Love wave travel faster than Rayleigh waves and like S wave they do not move through liquid and air. ठीक है, ये जो हमारी लिक्विड एल वेव है, लव वेव, ये रिले वेव से तेज होती हैं और एस वेव की तरह ये मूव करती हैं, सॉरी एस वेव की तरह भी ये मूव नहीं करती लिक्विड और एयर में, यानी कि गैस और लिक्विड में ये मूव नहीं करती। Love wave along with S wave causes maximum damage to the structure. जब लव वेव आती है और एस वेव के साथ, एस वेव की शेप में, तो मैक्सिमम डैमेज होता है स्ट्रक्चर को। ठीक है, दोनों जब वेव एक साथ आती हैं तो सबसे ज़्यादा डैमेज होता है हमारा स्ट्रक्चर। अब देखते हैं रिले वेव। रिले वेव क्या होती है? These waves are first discovered by Rayleigh in 1885। In these waves material particle vibrate in the backward elliptical path in a vertical plane. तो इसमें जो पार्टिकल है वो अपसाइड डाउन ऐसे और ऐसे भी हिलता है, तो इसी को हम रिले वेव बोलते हैं। अब प्रॉपर्टीज देखते हैं इसकी। It shakes it the shaking produce by Rayleigh wave cause both vertical and horizontal movement. ठीक है, तो रिले वेव होती है उसकी वजह से जो पार्टिकल है वो वर्टिकल भी वाइब्रेट करता है और हॉरिजॉन्टल भी ये वाइब्रेट करता है, इसीलिए सबसे ज़्यादा डैमेज हमारा रिले वेव से होता है। They advance in the backward rotation elliptical motion as shown in figure. तो इलिप्टिकल मोशन ये होता है, यानी कि इलिप्टिकल ऐसे चलता रहता है आगे ऊपर नीचे साइड बाय साइड मटेरियल को अच्छे से हिलाता रहता है ये रिले वेव। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट हमारा है Seismograph. Seismograph क्या होता है ये आप देखिए, इसकी वर्किंग मैं बता देता हूँ। Shaking of ground on the earth surface is caused by seismic waves. तो जब भी Seismic waves बाहर आती हैं तो Earthquake आता है, Earthquake की वजह से ज़मीन हमारी हिलती है। ठीक है, तो उसको रिकॉर्ड करने के लिए कि ज़मीन कितनी हिली और कितना उसकी Magnitude है, तो वो हम मेजर करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हैं जिसको बोलते हैं seismograph. Okay, it measures the earthquake shaking and record them is called seismograph. ठीक है, तो ज़मीन का जो हिलना है उसको ये रिकॉर्ड करता है। ठीक है, तो इसी को बोलते हैं हम Seismograph. पार्ट्स ऑफ Seismograph, इसमें एक सेंसर होता है, एक रिकॉर्डर होता है और एक टाइमर होता है। तो इसकी वर्किंग भी हम देखते हैं।
ये देखिए, ये ज़मीन के साथ अटैच होता है, ज़मीन है ये। इस अटैचमेंट के साथ सबसे पहले हमारा आता है रिमूविंग पेपर कवर ड्रम। तो इस पर एक ड्रम लगा होता है जो कि रिवॉल्व करता रहता है ऐसे, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे इस डायरेक्शन में ये रिवॉल्व करता रहता है। रिवॉल्व जैसे करता है, अब जब यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर एक वायर के साथ यहाँ पे ये देखिए वायर के साथ यहाँ पे एक हैवी वेट लटकाया हुआ है और उसके नीचे एक पेन है। सबसे नीचे ये आप पेन देख सकते हैं, पेन की टिप है। तो पेन की टिप यहाँ पे ऐसे लटकी रहती है, ये कॉलम के साथ यहाँ पे ऐसे अटैच रहता है। जैसे ही Earthquake आता है तो यहाँ पे क्या होता है, ज़मीन का जो पोर्शन है ये हिलना स्टार्ट करेगा, वाइब्रेट करना स्टार्ट करेगा और ये ड्रम है ये रिवॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं, अपने आप ही ये चलता रहता है, धीरे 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 ये रिवॉल्व करता रहता है। जैसे ही Earthquake आएगा तो ज़मीन के साथ ये कॉलम भी वाइब्रेट करेगा। ये जब वाइब्रेट करेगा तो ये इस पर पेंडुलम लटका हुआ है वेट, ये भी वाइब्रेट करेगा और हिलना स्टार्ट करेगा। तो पेन की ऐसी रीडिंग हमारे पेपर ड्रम पे आ जाएगी, ठीक है। तो यही होता है हमारा Seismograph. आप समझे, जैसे ही वाइब्रेट करना स्टार्ट करेगा ये पेंडुलम वाइब्रेट करेगा और हैवी वेट इसको एक जगह पे रखने की कोशिश करेगा तो ये स्टार्ट होगा और यहाँ पे नोटेशन आ जाएगा कि कितना हिल रहा है हमारा पेंडुलम। ये देखिए सेंसर क्या होते हैं जो डिटेक्ट करते हैं वाइब्रेशन को, ठीक है। रिकॉर्डर उसको रिकॉर्ड करते हैं कि वाइब्रेट कितना है पेपर पे, और टाइमर ये बताता है कितने ड्यूरेशन, टाइम ड्यूरेशन में कितनी इंटेंसिटी का वहाँ पे Earthquake आया है उसी रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग। तो वर्किंग भी मैंने आपको बता दी है। इसमें क्या होता है, the construction of typical seismograph consist of a simple pendulum. इसमें सिंपल पेंडुलम होता है एक धागे के साथ और एक मास के साथ, एक वेट के साथ। Is suspended freely but a magnet is tied around the string to dampen the oscillation. इसको ज़्यादा ये हिलने नहीं देता आपका मैग्नेट, तो इसलिए मैग्नेट भी इसमें यूज करते हैं। A pen attach to the tip of the pendulum which marks the movement of और oscillations of the pendulum on a chart paper wrapped on the rotation drum. Rotation drum पे चार्ट पेपर को अटैच किया होता है, उस पे ये मार्किंग स्टार्ट होती है, तो उसी को हम रिकॉर्ड बनाते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा वर्किंग ऑफ Seismograph. अब आता है Seismogram. तो ये जो आप रीडिंग देख रहे हैं Seismograph की, तो इस रीडिंग को हम बोलते हैं Seismogram. ओके, The record of earthquake is called seismogram. तो जो भी हमारा रिकॉर्ड होता है उसको हम Seismogram कहते हैं। In a same seismogram the earthquake waves are recording in the order they arrive at the recording station, P waves being the fastest, recording first, followed by S wave and then lowest L wave. ठीक है, तो इसमें भी रिकॉर्डिंग जो की जाती है उसी को, जैसे पहले पी वेव आती है, ये आप देख सकते हैं, ये ड्यूरेशन हमारी पी वेव का है, फिर एस वेव का है, सेकंड पे ये आती है, फिर आती है हमारी सरफेस वेव, लव वेव, ये कितना ज़्यादा इसमें वेरिएशन आ रहा है ग्राफ में, तो ये आती है। और ये जो रीडिंग के साथ जो पेपर, चार्ट पेपर ऑब्टेन होता है, रिकॉर्ड जो मेंटेन करके रखते हैं, तो इसी को बोलते हैं Seismogram. ठीक है, आपको डिफरेंस समझ में आया। Seismograph हमारा इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम Earthquake के मोशन को, शेकिंग को रिकॉर्ड करते हैं, और जो रिकॉर्डिंग होती है उस रिकॉर्डिंग को हम Seismogram बोलते हैं। ये हमारा Seismogram है। ठीक है, अब क्या है, the variation of ground acceleration with time recording at a point on the ground during earthquake is called accelerogram. Okay, जब इसमें वेरिएशन आता है तब इसको हम एक्सेलरोग्राम कहते हैं। अब यूजेस ऑफ Seismogram, Seismogram का यूज हम कहाँ कहाँ पे कर सकते हैं। It is use to determine the epicentre of the earthquake. Earthquake का एपिसेंटर कहाँ है तो उसको डिटेक्ट करने में ये हेल्पफुल साबित होता है। These are recorded on the earthquake as they are used in obtaining the seismic parameters which are used to design the structure and also for identifying the seismic zones. Seismic zone कहाँ पे है उसको ये आइडेंटिफाई करता है। जो स्ट्रक्चर है, बिल्डिंग स्ट्रक्चर, तो उसको डिज़ाइन करने में हम इसकी हेल्प ले लेते हैं। Seismogram also help us in studying the seismic wave. Seismic waves का बिहेवियर कैसा होता है तो उससे भी हम Seismogram के थ्रू मेजर कर सकते हैं, एनालिसिस उसका हम कर सकते हैं। ये थे इसके यूजेस। नेक्स्ट आता है हमारा Earthquake साइज। तो Earthquake का जो साइज है वो हम मेनली दो टाइप के पैरामीटर से चेक करते हैं। एक तो होता है Magnitude और एक है इंटेंसिटी। ओके, तो फर्स्ट हम डिस्कस करते हैं Magnitude Earthquake का क्या होता है। It is the quantitative estimate. Okay, तो ये जो Magnitude है एक क्वांटिटी के रूप में हम इसको मेजर करते हैं ऑफ Earthquake साइज। Earthquake के साइज को ये डिस्क्राइब करता है quantity wise. It measure the amount of energy release during the earthquake. तो जितनी भी इसमें एनर्जी निकलती है, रिलीज होती है, तो उसी की अमाउंट को ये अपने क्वांटिटी जो इसका है सिस्टम उसमें कन्वर्ट करके बताता है कि इसका Magnitude क्या है। The magnitude of earthquake is generally measured on Richter scale.
ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये काफ़ी बार जनरल साइंस, जनरल नॉलेज के क्वेश्चन में भी आता है कि Earthquake का Magnitude हम किस स्केल पे मेजर करते हैं। तो इसको आप याद रखिए, richter scale आपका सबसे इंपॉर्टेंट Earthquake मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है, richter scale। अब कुछ इसकी रीडिंग इसमें गिवन है कि richter scale और Magnitude में क्या आता है। जैसे ग्रुप ग्रेट, अगर richter scale पे Earthquake का Magnitude 8 या उससे ज़्यादा है, ठीक है, तो काफ़ी भयंकर वहाँ पे भूकंप आता है, ग्रेट अमाउंट, ठीक है, बहुत ज़्यादा एनर्जी वहाँ से निकलती है और बहुत ज़्यादा एनर्जी निकलेगी तो बहुत ही बड़ा और भयानक भूकंप वहाँ पे आएगा जब 8 या 8 से ज़्यादा वहाँ पे रीडिंग आती है। 7 या 7.9 अगर रीडिंग आती है तो मेजर, ये भी काफ़ी डेंजरस है। फिर <coughs> सॉरी स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग क्या होता है, 6 से 6.9 इसकी रीडिंग है। फिर है मॉडरेट 5 से 5.9, लाइट Earthquake 4 से 4.3, माइनर 3 से 3.9 और 3 से कम माइनर, वेरी माइनर, ठीक है। तो ये इसमें एक ग्रुप और Magnitude का कॉम्बिनेशन इसमें बताया गया है कि कितना कितना हो सकता है। Magnitude से मुझे एक किस्सा याद आया, आपकी एक मूवी थी 2012, 2012 में आप देखते हैं तो उसमें भूकंप की जो रीडिंग उस मूवी में दिखाई गई थी उसमें 9 प्लस थी। मुझे याद आ रहा है कि वो 9 प्लस का भूकंप उस टाइम के उस मूवी में दिखाया गया था, जो कि बहुत ही डेंजरस भूकंप की रीडिंग है richter scale पे, ठीक है। तो याद आया था मैंने, इसलिए आपको बता दिया। आगे चलते हैं। इंटेंसिटी, इंटेंसिटी क्या होता है, ये भी एक पैरामीटर है जिससे हम Earthquake का साइज पता करते हैं कि कितना बड़ा हमारा Earthquake आता है। It is a qualitative measure, okay. तो ये डिफरेंस है इसमें, Magnitude हमारा क्वांटिटेटिव मेजर था बट इंटेंसिटी हमारा क्वालिटेटिव मेजर होता है। क्वालिटी पे हम इस पे डिपेंड करते हैं, ठीक है। It is the way of measuring rating the effect of earthquake at different sites. तो ये अलग-अलग साइट पे Earthquake का क्या इफेक्ट हुआ है, कितना डैमेज हुआ है, तो उस डैमेज को मद्देनज़र रखते हुए हम बताते हैं कि ये कितना बड़ा है, इसकी इंटेंसिटी कितनी ज़्यादा है, ठीक है। तो जितना ज़्यादा डैमेज होगा उतनी ही ज़्यादा उसकी इंटेंसिटी होगी, ठीक है। तो ये इसमें बताया गया है। Intensity data are very much useful for developing a seismic risk map for an area और कंट्री। तो किसी भी एरिया या किसी भी कंट्री में जब सिस्मिक रिस्क मैप बनाते हैं तो वहाँ पे ये चीज़ काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होती है कि इंटेंसिटी का डाटा वहाँ पे क्या मिलता है। जैसे दस साल पचास साल पहले वहाँ पे कोई भूकंप आया था उसका हम रिकॉर्ड बना के अपने पास रखते हैं, तो इससे हम पता लगता है कि इस एरिया में ऐसा ऐसा भूकंप आता है, रेगुलर आ सकता है, तो उसी के अकॉर्डिंग हम फिर वहाँ पे डिज़ाइन करते हैं अपनी बिल्डिंग का। Okay, these map have got various uses like planning safer of site for important structures like large dams, nuclear power plants and determination of historic seismicity of an area. ठीक है, तो वहाँ पे जब हम डिज़ाइन करने की सोच रहे हों किसी एरिया को जहाँ पे लार्ज डैम या फिर न्यूक्लियर पावर प्लांट है या फिर हिस्टोरिक हमारी कोई बिल्डिंग है, तो उसको डिज़ाइन करने से पहले हम पुराना डाटा वहाँ से उठाते हैं रिकॉर्ड से, और वहाँ का डाटा के अकॉर्डिंग हम चेक करते हैं कि यहाँ पे एनुअली एवरेज कितनी भूकंप आती हैं और उसकी इंटेंसिटी कितनी हो सकती है। तो ऐसे ही हम उसको डिज़ाइन करते हैं। ठीक है, two scales are commonly used. तो इंटेंसिटी को मेजर करने के लिए सबसे पहले दो स्केल का हम यूज़ करते हैं। फर्स्ट आता है हमारा ये M M I. M M I का मतलब modified Mercalli intensity, modified Mercalli intensity, M M I scale, इससे हम इसको मेजर करते हैं इंटेंसिटी को। और दूसरा आता है एम के एस स्केल। ओके, तो ये दो स्केल आपको याद रखने हैं। एम के एस का फुल फॉर्म आपको पता है, metre kilogram second. Both are similar and ranges from first जो, जो कि है लीस्ट सीवियरिटी एंड ट्वेल्थ जो कि है हमारी मोस्ट सीवियरिटी। तो दोनों टाइप के जो हमारे स्केल हैं अप्रोक्सीमेट सेम ही हैं, बट इसमें जो रेंज गिवन है एक से बारह की रेंज इसमें गिवन है। ठीक है, एक से बारह का मतलब एक आया तो यानी कि बहुत ही कम सीवियर है, कम खतरनाक है, और बारह अगर स्केल पे आता है तो बहुत ही हैवी डैमेज इसकी वजह से हो सकता है। ठीक है, अब इंटेंसिटी डिपेंड किस चीज़ पे करती है, it depends upon earthquake magnitude. तो Earthquake कितना मैग्नीट्यूड है, कितना हैवी Earthquake है, उस पर डिपेंड करती है। डिस्टेंस फ्रॉम हाइपोसेंटर और एपिसेंटर, तो एपिसेंटर और हाइपोसेंटर का डिस्टेंस कितना है उस पर भी ये डिपेंड करती है। यानी कि अगर हाइपोसेंटर और एपिसेंटर के बीच में डिस्टेंस कम है तो डैमेज उतना ही ज़्यादा होगा। ठीक है, जैसे ये अर्थ का सरफेस है, ये हमारा हाइपोसेंटर है, हाइपोसेंटर से ये एपिसेंटर है, तो इसके पास में जितनी बिल्डिंग होगी तो उसका उतना ही खतरा होगा। ये हाइपोसेंटर और ज़्यादा अगर नीचे चला जाता है तो ये डेप्थ हमारी बढ़ जाएगी, तो इस ऐसे ही इसकी इंटेंसिटी ऊपर जाते जाते थोड़ी कम हो जाएगी। ओके, तो यही इसमें बताया गया डिस्टेंस हाइपोसेंटर और एपिसेंटर के बीच में ज़्यादा है तो Earthquake का जो इफेक्ट होगा वो कम होगा, अगर कम है तो ज़्यादा होगा।
टाइप ऑफ फाउंडेशन मटेरियल, जो मटेरियल यूज किया गया है फाउंडेशन में उस पर भी डिपेंड करती है इंटेंसिटी। फिर है बिल्डिंग स्टाइल, मॉडर्न स्टाइल में बिल्डिंग अगर बनी है, Construction हुआ है, और या फिर ट्रेडिशनल स्टाइल में ये Construction हुआ है तो उस पर भी डिपेंड करती है इंटेंसिटी, ठीक है। जैसे मॉडर्न स्टाइल पे earthquake का डिज़ाइन कोड के अकॉर्डिंग हम उसको डिज़ाइन करते हैं, उस पर earthquake का इतना इफेक्ट नहीं पड़ेगा जितना कि हम ट्रेडिशनल टाइप से बिल्डिंग को डिज़ाइन करते हैं, ठीक है। तो ये भी इस पर मैटर करता है। फिर है ड्यूरेशन ऑफ शेकिंग, यानी कि एक बिल्डिंग को हम कितनी देर के लिए हिला रहे हैं, भूकंप कितनी देर को उसको हिला रहा है, तो वो भी इस चीज़ पे मैटर करता है। एक बिल्डिंग को आप 10 घंटे के लिए हिलाते रहो तो वो टूटनी ही टूटनी है, और एक बिल्डिंग को आप एक सेकंड के लिए हिला के छोड़ दो तो उसमें बहुत कम डैमेज होने के चांसेस होते हैं। तो ये भी इस पर डिपेंड करता है इंटेंसिटी पे। अब एक कंपैरिजन है जो हम देखते हैं, comparison of magnitude, intensity and acceleration. Richter scale पे Magnitude गिवन है, मर्सेल्स इंटेंसिटी गिवन है और एक्सेलरेशन इन परसेंटेज में ये भी गिवन है। इसका मतलब क्या है, अगर richter scale पे इंटेंसिटी सॉरी Magnitude हमारा दो या उससे कम है, ठीक है, richter scale पे हमारा Magnitude दो या उससे कम है तो मर्सेल इंटेंसिटी हमारी एक से दो के बीच में होगी, और ये जो इंटेंसिटी का earthquake आएगा वो usually not felt by people, तो उसको जो इंसान है, पीपल है, वो फेल यानी कि फील भी नहीं कर पाएँगे, ठीक है। परसेंटेज में अगर बात करें तो पॉइंट वन से पॉइंट वन नाइन परसेंट ही आदमी उसको फील कर पाएँगे, ठीक है, उनको पता भी नहीं लगेगा। तो इतने ही परसेंट, एक परसेंट से भी कम है तो बहुत ही कम आदमियों को उसके बारे में पता लगेगा। फिर जब richter scale पे उसकी रीडिंग तीन हो जाती है, धीरे धीरे वो बढ़ रहा है, यानी earthquake का साइज बढ़ रहा है, मर्सल इंटेंसिटी तीन हो जाएगी, तो felt indoor by some peoples, तो घरों में जो है उनको ये फील होता है। पॉइंट दो से पॉइंट फोर नाइन इतने परसेंट आदमियों को ये पता लगता है, इसकी फीलिंग आती है। जैसे जैसे रीडिंग बढ़ती जाती है तो वैसे वैसे इसमें, जैसे अब ये देखिए आठ या आठ से ज़्यादा जब richter scale पे रीडिंग आती है तो मर्सल इंटेंसिटी उसकी होती है ग्यारह से बारह, ठीक है, ग्यारह से बारह इस टाइप का जब earthquake आता है तो डैमेज नियरली टोटल हंड्रेड परसेंट, तो वहाँ पे जो डैमेज होगा वो हंड्रेड परसेंट होगा, वहाँ पे सारे स्ट्रक्चर, सभी इंफ्रास्ट्रक्चर सभी डैमेज हो जाएँगे इतने हैवी earthquake से। तो ये इसमें कंपैरिजन करके एक बताया है कि आपको एक आइडिया लग जाए कि इसमें क्या हो सकता है।
नेक्स्ट और लास्ट टॉपिक है हमारा ये आइसोसिस्मल। आइसोसिस्मल क्या है? It is an imaginary contour line joining place of equal earthquake intensity is called isoseismal and a map showing different isoseismals for a particular earthquake is called as isoseismal map. तो इसमें क्या बताया गया है, जब earthquake आता है, जैसे ये आप देख सकते हैं बीच में ये हमारा एपिसेंटर है, एपिसेंटर से जितनी हम दूर पे चले जाएंगे तो वैसे ही इसकी इंटेंसिटी भी कम होती चली जाएगी, ठीक है। तो ये एक इमेजनरी लाइन हमने बनाई और हमने चेक किया कि इस पे जो earthquake की इंटेंसिटी है वो सेम है, तो इन लाइंस को हम बोलते हैं आइसोसिस्मल लाइंस, ठीक है। और इनका जब हम किसी मैप पे डिस्प्ले करते हैं तो उस मैप को बोलते हैं आइसोसिस्मल मैप, ओके। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, ये जितनी भी लाइंस यहाँ पे शो की जा रही हैं, ये लाइन, ये लाइन, ये लाइन, ये सारी लाइंस, इस लाइन पे अगर हम इंटेंसिटी चेक करें earthquake की तो ये सेम होंगी, तो इसी लाइन को बोला जाता है इमेजनरी कंटूर लाइंस, ठीक है। आइसोसिस्मल, आइसो का मतलब होता है सेम और सिस्मल का मतलब सेम, जो Seismograph, सॉरी सिस्मोलॉजी से हमने, सिस्म का मतलब क्या है, earthquake का, अर्थ का हिलना, ठीक है। तो इंटेंसिटी जहाँ पे सेम हो, जिस लाइन पे, जिस कंटूर लाइन पे, तो वो होती है हमारी आइसोसिस्मल। तो ये इसमें बताने की कोशिश की गई है, आप इसको याद रखना। छोटी-छोटी टर्म्स हैं, काफ़ी सिमिलर नाम है कईयों के, आइसोसिस्मल, हाइपोसेंटर, एपिसेंटर, तो इसमें आप कंफ्यूज मत होना। और यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी पूछे जाएंगे। इस वीडियो को आप देखने के बाद कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको एक वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी, नहीं लगी, कुछ डाउट है तो वो भी आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। अपने घर पे आप ज़रूर रहिए, देखते रहिए मेरे चैनल को। Thank you for watching, have a good day.